Hello everyone, welcome to my channel आज हमारी दुनिया में आज के समाज में शैतानी ताकत लगातार बढ़ती जा रही है हर तरफ हंगामा इसलिए हो रहा है क्योंकि आज दुनिया में शैतानों का राज होता चला जा रहा है अच्छी आत्वाएं जो हैं प्रित्वी पर जिनकी वज़ा से आज भी हमारी दुनिया कायम है अच्छी सोच वाले लोग जिनकी संख्या लगातार घटती जा रही है लेकिन बूरी प्रविती वाले लोग लगातार अपने नंबर्स इंक्रीस करते जा रहे है इसका कारण क्या है पता है इसका कारण यही है कि लोग अपनी सोच पर यकीन ना करते हुए सामने वाले की सोच पर यकीन कर रहे हैं और नेगेटिव एनरजी जो चारों तरफ चाई हुई है उसके शिकंजे में खुद को फसा हुआ पा रहे हैं यानि खुद के बलबुते पर कुछ नहीं करना चाह रहे हैं बस पकी पकाई खिच्ड़े मिल जा है और आराम का जीवन लोग आज बिताना चाह रहे हैं पंजाब में जो महौल आज आप लोग देख रहे हैं चाहे वो ड्रक्स का केस हो या एक ऐसे इंसान का पंजाब में आकर हंगामा करना जो तलवार के बलबुते पर ISI का एजेंट होते हुए भी वहाँ पर अपनी टीम बनाना चाह रहा था आज उसका हाल क्या है आज वो भगोडा घोशित कर दिया गया है अपने काली करतूतों की वज़ा से उसने पूरे पंजाब का महौल बिगाड कर रख दिया लेकिन क्या सिर्फ एक इनसान के बिगाडने से आज का महौल बिगड़ता है Recently London में हमारे देश के जंडे का अपमान किया गया जो समर्थक थे जो खालिस्तानी समर्थक थे उन्होंने आकर जंडे का अपमान किया अगर जंडे का अपमान इस तरह से किया जाएगा बाहर के देशों में तो क्या हम लोग चुब बैठेंगे आज हमारे देश में भी सिख समुदाए आए रास्ते पर और उन्होंने ये घोशना कर दी कि ये बिलकुल सहन नहीं किया जाएगा यदि कोई भारत वर्ष का भारत वर्ष के जंडे का भारत माता का अपमान करता है और ये हुआ क्यों क्या ये ब्रिटिशर्स को ब्लेन देना चाहिए या राहुल गांधी को क्योंकि रिसर्टली राहुल गांधी नहीं जाकर बाहर ये भयान बाजी कर दी और अपने देश के खिलाप वहां बोलने की हिम्मत जुटा ली कि हमारे देश का लोक तंत्र डूब रहा है खत्रे में है उसे बचाना होगा एकोनॉमिक कंडिशन खराब है जबकि यदि हम नज़र डालें तो बाहर से जादा आज हमारा देश मुझे तो लगता है कम से कम जादा सुरक्षित है लेकिन अपने ही देश की जड़े यदि भारतवासी खुद ही खोखला करेंगे तो फिर उसे कौन बचाएगा अंग्रेज क्या बचाने के लिए आएंगे आज मैंने ये टॉपिक इसलिए आपनों के सामने रखा है क्योंकि दुनिया में हीरो सच्चे हीरो कम हो रहे हैं और विलेंस इंक्रीज होते जा रहे हैं क्योंकि विलेंस को लगता है शौट कट अपना कर अपने जीवन में ताकत को हतिया लेंगे और पैसे रुपे ले लेंगे और अपनी ताकत के बलबुते पर वो दुनिया में अपना राज कायम कर लेंगे लेकिन कोई भी यहां पर्मानेंट नहीं रह सकता जब कल की अवतार का एराइवल हो चुका है इस धर्ती पर तो विलेंस कितने ही खतरनाक मनसूबों के साथ भले ही इस धर्ती पर रह रहे हो लेकिन उनके खतरनाक मनसूबे कभी भी काम्याब नहीं होंगे कारण देविय शक्तियां असुरी शक्तियों के मुकाबले कहीं अधिक ताकतवर सदा से रही है और सदा रहेंगी यानि हीरो हमेशा ही जीत्ता आया है तो कलकी अवतार एक ऐसे सुपर हीरो अंतिम अवतार के रूप में विश्नु भगवान कलकी के रूप में पूरी तरह से 64 कलाओं को लेकर अश्ट सिद्धियों के मालिक जब धर्ती पर उतर आये हैं तो भला उनके सामने किसी मजबूत कितना भी मजबूत विलेन क्यों नहों कितना भी स्ट्रॉंग विलेन क्यों नहों उसके मनसूबे काम्याब नहीं हो पाएंगे एट लिस्ट हमारे देश के लिए तो बिलकुल नहीं क्योंकि हमारा देश वो आध्यात्मिक भूमी है जहां पर की संत, रिशी, मुनी, महात्मावने अपने आध्यात्मिक्ता के बलबूते पर अपनी अच्छी सोच के बलबूते पर इस धर्ती माता को हमेशा ही पवित्रता का वो मंत्र दिया कि हर कोई आज spiritual बनना चाह रहा है लेकिन spiritual बने तो बने कैसे क्योंकि दिन रात ऐसी बाते कानों में पढ़ रही है जो हमारी सेहत के लिए नुकसान दायक है तो खुद भी बुराई के राते पर चल रहे हैं औरों को भी प्रेरित कर रहे हैं कि वो बुराई के राते पर चले और सबसे जादा इसमें weak minded जो souls है यंग स्टर हैं जिने समझ नहीं आता जो नशे के आदी होते जा रहे हैं जो financial weak है जिनके अंदर सोचने समझने की आजशक्ती गाइब हो चुकी है उनको बड़े आराम से एक उनके जीवन में परिवर्तन लाकर पैसे का लालच दिखा कर और उन्हें ये कहकर कि तुम्हें नशे से मुक्ती मिल जाएगी तुम्हें अच्छा जीवन मिलेगा उन्हे शिकार बनाया जा रहा है तो गंदी प्रविर्ती वाले लोग अच्छे लोगों को भी जो की वास्तों में मानसिक रूप से अपने आपको स्ट्रॉंग आज नहीं बना पा रहे हैं वही इनके शिकंजे में लगातार फस्ते चले जा रहे हैं इसे बार बार में अपने वीड दोस्तों से ज़ादा खुद के परिवार में समय बिताइए अपनी सोच आपके डिजायर्स या आपकी थिंकिंग क्या है आपके परिवार से ज़ादा कोई और सोच नहीं सकता समझ नहीं सकता जान नहीं सकता इसे एडवाइज लेना है तो अपने family members के साथ एडवाइज ल को बर्गला सकता है गलत रास्ते पर ले जा सकता है तो विलेंस आज के युग में भले ही कितने खतरनाक कुरूर क्यों नहों कल की अवतार के सबसे बड़े दुश्मन कौन है असुरी प्रविर्टी वाले लोग असुरी सोच वाले लोग जो की इस धरती को बदनाम करना चाहत हैं खून की होली खेलना चाहते हैं लेकिन जिस प्रकृती को विश्नु भगवान ने ब्रह्मा जी ने भगवान शिव ने सजाया सवारा ताकि यहां पर इनसान चैन की सास ले सके और इसलिए पालनहार के रुप में विश्नु भगवान ने जिम्मेदारी ली कि जब-जब विलेंस धरती पर आते रहेंगे क्योंकि उन्हें पता ही था कि कल यूग वो यूग है जहां पर विलेंस इतने स्ट्रॉंग होंगे कि उसके मुकाबले हीरो को अपनी ताकत जादा स्ट्रॉंग करनी होगी यानि उसके अंदर जो हीरो यानि कल की अवतार जब धरती पर इसलिए गुरु परशुराम के आदेश पर कल की अवतार ने की भगवान शिव की तपस्या और बन चुके वो इतने स्ट्रॉंग कि किसी भी विलेन का प्रहार उनके उपर होने वाला नहीं है तो यदि आप भी ऐसी असुरी प्रविति वाले लोगों से अपने आपको दूर रखना चाहते हैं तो अब भी समय है भक्ती का मार्ग पकड़िये कल की अवतार से जुड़िये हनुमान जी से भगवान शिव से या जिन्हें भी आप मानते हैं जो भी आपके कुल देव या से जुड़िये सिर्फ वही आपको सत मार्ग की ओर ले चल सकते हैं अदर्वाइस आज का यूग ऐसा यूग है जहां इनसान कब भटक जाए पता ही नहीं चलता थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग मैं वीडियो